नमस्कार दोस्तों, तो हावर्ड मार्क्स का एक बहुत इंपॉर्टेंट कोट है एंड बहुत सिंपल कोट है that large amount of money are not made by buying what everybody likes, they are made by buying what everybody underestimate. कहने का सिंपल मतलब है कि आज के दिन जो स्टॉक के पीछे ज़्यादातर लोग भाग रहे तो वो स्टॉक में निवेश करेंगे तो बड़ा पैसा नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि जब आज ज़्यादातर लोग भाग रहे, ज़्यादातर लोग करंट लेवल पे खरीद रहे, तो इसका मतलब ये होगा दैट ये जो स्टॉक है ये हाई पीई या एकदम पीक पीई पे जा चुका है, हाई वैल्यूएशन पे जा चुका है। बट दोस्तों बड़ा पैसा अगर बनाना है तो कुछ ऐसे कंपनीज के पीछे भागिए जिसको लोग as of now underestimate कर रहे हैं या ज़्यादा चर्चा उस कंपनी के ऊपर ज़्यादा हो नहीं रही इस टाइम में। आज के इस वीडियो में भी दोस्तों हम इसी सिंपल से टॉपिक के ऊपर फोकस करेंगे एंड एक ऐसी कंपनी के ऊपर बात करेंगे जिसके ऊपर ज़्यादा चर्चा नहीं हो रहा है, बट दूसरी तरफ कंपनी का परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया आ रहा है एंड आगे का जो मैनेजमेंट का गाइडेंस है वो भी बहुत बढ़िया आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले रोलेक्स रिंग्स लिमिटेड कंपनी के ऊपर। तो सबसे पहले तो कमेंट करके बताना कि आप में से कितने सारे लोग इन्वेस्टेड हो या एटलीस्ट आप ट्रैक कर रहे हो। तो आज के दिन जो स्टॉक का प्राइस है ये आपको 1813 रुपीज़ पे मिलेगा। एक्चुअली में मैंने यहाँ पे फ्राइडे के दिन सोच के रखा था कि जो best stocks to buy now होता है तो वहाँ पे मैं कवर करूँगा, बट एक्चुअली में सुबह बाजार ओपन होते ही जो स्टॉक ये पाँच चार पाँच परसेंट भाग गया था। तो क्योंकि भाग गया था तो उस वजह से हमने कवर नहीं किया। पर दोस्तों इस वीडियो में हम टेक्निकल्स तो कवर करेंगे, बट वो एंड पार्ट है, मेन पार्ट है इसका बिजनेस एंड बिजनेस का ग्रोथ कि फ्यूचर में कैसा ग्रोथ आएगा, मैनेजमेंट का गाइडेंस क्या है। ज़्यादातर लोग ऐसे चीज़ों के ऊपर डिस्कस ही नहीं करते, यूट्यूब में ज़्यादा आपको वीडियोस इस टॉपिक के ऊपर नहीं मिलेगा। तो चलिए दोस्तों पहले हम कंपनी का नंबर देखते हैं। रिसेंटली ही कंपनी ने लास्ट वीक को कंपनी ने अपना नंबर डिक्लेयर किया है। तो एक साल पहले दिसंबर में कंपनी का जो सेल्स था ये था 242 करोड़, एक क्वार्टर पहले 290 करोड़ एंड अभी 308 करोड़। ओके, तो सेल्स में ईयरली बेसिस पे ग्रोथ है एंड क्वार्टरली बेसिस पे भी देखेंगे तो आपको ग्रोथ देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें कंपनी की मार्जिन की, आप देखिए मार्जिन कितना ज़्यादा स्टेबल है। एक साल पहले 22%, एक क्वार्टर पहले 22%, अभी भी सेम 22%। ऐसे टाइम में हमने देखा कि मेजोरिटी कंपनी का जो मार्जिन है वो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, यानी कि गिर रहा है, या तो आप कह सकते हो स्टेबल रखने में भी उनको बहुत मुश्किल हो रहा है। बट ये कंपनी का मार्जिन बहुत ज़्यादा स्टेबल है, लास्ट एक डेढ़ साल से आप देखेंगे बहुत ज़्यादा स्टेबल है। इसका मतलब क्या है कि कंपनी ने अपने मार्जिन को प्रोटेक्ट कर रखा है, तो वो पावर है कंपनी के पास जिसे मार्जिन को कंपनी प्रोटेक्ट कर सकता है, वो भी ऐसे खराब टाइम में, राइट, प्लस पॉइंट। देन अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो एक साल पहले 30 करोड़ था, एक क्वार्टर पहले 49 करोड़ एंड अभी 53 करोड़। तो प्रॉफिट में भी ईयरली बेसिस पे ग्रोथ है प्लस क्वार्टरली बेसिस पे भी ग्रोथ है। सो हम इसी नंबर को परसेंटेज वाइज थोड़ा देखें तो एक साल पहले जो सेल्स था उसके ऊपर 27% का ग्रोथ एंड प्रॉफिट में 77% का ग्रोथ है। तो ओवरऑल दोस्तों नंबर बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। तो क्या कंपनी आज बहुत ज़्यादा महंगा है, क्या लोग इसके पीछे बहुत ज़्यादा भाग रहे हैं? तो अगर आप देखेंगे तो ऐसा आपको नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि छोटा कंपनी, पहली बात स्मॉल कैप कंपनी, 5000 करोड़ मार्केट कैप है एंड पीई रेशियो अगर देखेंगे तो 26 का है। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, हाथ ही नहीं लगा सकते उसको, तो वैसा वाला महंगा तो नहीं है। बट आरओसी के नंबर अगर देखेंगे 31% बहुत अच्छा, रिटर्न ऑन इक्विटी 29% ये भी बहुत अच्छा। कर्जा अगर देखेंगे तो कंट्रोल में 171 करोड़, ओके। एंड इंडस्ट्री का पी अगर देखेंगे तो वो आपको 21.7 पे देखने को मिलेगा। बट बाकी कुछ कंपनीज अगर देखेंगे सोना कॉम्स टाइप या यूनो मिंडा टाइप, तो उनसे काफ़ी सस्ता है। हालांकि दोस्तों इन कंपनीज का बिजनेस अलग है, सोना कॉम्स या यूनो मिंडा के बिजनेस के साथ इस बिजनेस को हम कंपेयर नहीं कर सकते। मैं आपको थोड़ा सा बिजनेस का ओवरव्यू दे देता हूँ, तो उस वजह से हम चले आए कंपनी के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर एंड, uh, यहाँ पे विजिट करके थोड़ा सा अगर आप नीचे आ जाएंगे तो कंपनी के प्रोडक्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। जो यहाँ पे रिंग्स होते, तो जो बेयरिंग रिंग्स होते, तो ये कंपनी वो मैन्युफैक्चर करता है। ओके, आप चाहो तो व्यू ऑल के ऊपर क्लिक करके पूरा जो इनका प्रोडक्ट पोर्टफोलियो वो चेकआउट कर सकते हो, राइट। मेन मेन आप कह सकते हो यही बनाता है जो ऑटो में यूज होता है। अभी दोस्तों हमने बिजनेस समझ लिया, प्रोडक्ट समझ लिया कि क्या प्रोडक्ट कंपनी बनाता है। अभी अगर स्टॉक के ऊपर थोड़ा बात करें तो लास्ट ईयर 1.6% का रिटर्न इसने दिया था। आज एक्चुअली में एक रिसर्च रिपोर्ट भी मैंने शेयर कर दिया है जहाँ पे 30% एक्सपेक्टेड है कंपनी के स्टॉक में। तो अगर आपको प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है, नीचे अपस्टॉक्स का लिंक आपको मिल जाएगा। वहाँ पे आपको डेली बेसिस पे बहुत सारे research report, interesting update, content stock के बारे में मिलते रहेंगे, जिससे हर दिन आप बेटर नहीं बहुत बेटर इन्वेस्टर बनते जाएंगे एंड बहुत सारे लोगों के आगे चले जाएंगे। अगर ज्वाइन करना है तो नीचे अपस्टॉक्स का लिंक मिलेगा, चाहो तो आप, आप अकाउंट करके अकाउंट ओपन करके उस लिंक के थ्रू ज्वाइन कर सकते हो FOR LIFETIME, जहाँ पे मेरे जो खुद के ट्रेड्स होंगे short term and long term, वो भी मैं लाइफ टाइम के लिए शेयर करता जाऊँगा। तो एक महीने में दोस्तों कोई रिटर्न बना नहीं है। एक साल का चार्ट अगर देखेंगे तो 49% का रिटर्न, तो बहुत अच्छा रिटर्न दिया है कंपनी ने, राइट। एंड अगर देखिए 5 साल का चार्ट तो 57% का रिटर्न, बट उतना पुराना लिस्टिंग नहीं है, अगस्त 2021 में कंपनी का लिस्टिंग हुआ है। तो आप कह सकते हो कि डेढ़ साल कंप्लीट किया है एंड विद इन 1.5 ईयर्स कंपनी ने बढ़िया रिटर्न दिया है। अगर हम ऊपर के लेवल से देखें, एक साल का चार्ट ओपन कर लेते, तो अगर हम ऊपर के लेवल से देखें तो ये स्टॉक इस टाइम में आपको 15 या 16% के डिस्काउंटेड रेट पे देखने को मिलेगा। तो एक अच्छा खासा डिस्काउंट चल रहा है एंड एक जो रीजनेबल वैल्यूएशन है वो भी देखने को मिल रहा है। Basically growth at reasonable valuation वाला जो फ्रेमवर्क है उसको ये कंपनी मीट कर रहा है। अभी दोस्तों यहाँ पे कंपनी का लॉन्ग टर्म का नंबर ओपन करते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे ही उन्होंने सीखा है कि क्या देखना चाहिए क्या नहीं देखना चाहिए। बट दोस्तों क्या होता है कि अगर आप सिर्फ ये देख लेंगे कि लॉन्ग टर्म में कैसा ग्रोथ रहा है, उस बेसिस पे आज के दिन कंपनी को वैल्यू करेंगे, तो आई थिंक वो जो मेथड है वो बहुत हद तक पुराना हो चुका है। आप पास देखिए, ज़रूर देखना चाहिए, कौन यहाँ पे नहीं देखता है, सारे बड़े इन्वेस्टर देखते हैं, बट फ्यूचर में क्या ग्रोथ आएगा वो मैटर करता है ज़्यादा, राइट। कि पास्ट में क्या किया वो तो स्टॉक के ऊपर ऑलरेडी प्राइसिंग हो चुका है, फ्यूचर में क्या करेगा उससे ही तो आपका रिटर्न बनना है। तो पास्ट को भी देखिए एंड फ्यूचर के ऊपर भी फोकस करें। तो आज हम इस वीडियो में दोनों करने वाले।
तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे नंबर्स तो देखिए 2016 से 2018 तक ग्रोथ है एंड 19 तक एक्चुअली में ग्रोथ है। 2020 में अच्छा परफॉर्म किया नहीं है क्योंकि ऑटो सेक्टर पूरा स्लो डाउन में चला गया था 2021 कोविड वाला period. But as of now अगर देखेंगे तो फिर से 2021 के बाद से अच्छा करना स्टार्ट कर दिया कंपनी ने रिकवरी फेज से। मार्जिन मोटा मोटी आप कह सकते हो कि 22% ही हमको 22% के अराउंड ही ज़्यादातर देखने को मिला है, ओके। एंड अभी भी अगर देखेंगे तो बहुत ज़्यादा मार्जिन बढ़ नहीं गया, तो एकदम स्टेबल मार्जिन है। प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट देखिए एक टाइम में ग्रो हो रहा था बट उसके बाद ग्रोथ रुक गया क्योंकि इंडस्ट्री स्लो हो गया, बट अभी प्रॉफिट में फिर से बढ़िया ग्रोथ देखने को मिल रहा है। अगर आप सी एच आर बेसिस पे नंबर देखेंगे तो 5 साल एंड 3 साल का आपको सिंगल डिजिट में मिलेगा क्योंकि 5 साल एंड 3 साल का पीरियड ऑटो सेक्टर के लिए काफ़ी खराब गया है। देन 5 साल एंड 3 साल का प्रॉफिट ग्रोथ आपको बहुत अच्छा देखने को मिल जाएगा। एंड उसके बाद रिटर्न ऑन इक्विटी भी अगर देखेंगे वो भी बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाएगा। अगर हम देखें कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न तो प्रोमोटर्स जो है इन्होंने अपने स्टेक में कोई चेंजेस नहीं किया है, ओके। दिसंबर में एफ जो है इन्होंने खरीदा है, डी एस जो है इन्होंने अपने स्टेक को थोड़ा कम किया है। पब्लिक का स्टेक ज़्यादा चेंज नहीं हुआ एंड पब्लिक के पास अब देखिए एक छोटा small cap company and public के पास जस्ट साढ़े छः परसेंट का स्टेक है। बाकी जो इंस्टीट्यूशन है F I I and D I है उनके पास कितना है, ऑलमोस्ट मोटा मोटी thirty five thirty six percent के आसपास का जो स्टेक है उनके पास है। तो एक बड़ा इन्वेस्टमेंट हुआ, राइट, कि छोटा कंपनी इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट। उसके अलावा दोस्तों अभी ये तो हमने कंपनी के पास्ट के बारे में बात कर ली एंड जो रिजल्ट कंपनी ने दिसंबर क्वार्टर में रिलीज किया उसके ऊपर बात कर लिया। अभी बात करते हैं फ्यूचर में कैसा ग्रोथ आएगा एंड उसके लिए दोस्तों जो रिसेंट कॉन कॉल है क्वार्टर थ्री का, तो वो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो इधर पे कॉन कॉल का जो रिपोर्ट है वो हमने ओपन की है एंड मैनेजमेंट ने क्या बताया, चलिए वो एक बार हम पढ़ लेते हैं कि कैसा ग्रोथ आने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले तो ये जो फाइनेंशियल ईयर चल रहा है ये कौन सा फाइनेंशियल ईयर है, फाइनेंशियल ईयर 2023, जिसमें एक क्वार्टर बचा है मार्च वाला क्वार्टर, एंड उसके बाद फाइनेंशियल ईयर 24 स्टार्ट हो जाएगा अप्रैल से, ओके। तो फाइनेंशियल ईयर 24 में okay for next fiscal company expect कर रहा है दैट 15 से लेके 18% का ग्रोथ आने वाला है, ओके। ये नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर का ग्रोथ गाइडेंस है। एंड उसके बाद का जो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर है 2025, राइट, तो 2025 में कंपनी एक्सपेक्ट करा ग्रोथ मोर देन 20-25%, यानी कि दोस्तों 2024 में जो नंबर आएगा उससे बेटर नंबर 2025 में आने वाला है, ऐसा कंपनी एक्सपेक्ट करा है। अभी आप कहेंगे अरे 2024 में थोड़ा कम है एंड 2025 में ज़्यादा क्यों? इसके पीछे का जो रीज़न है ये यहाँ पे हाईलाइट करते हुए कंपनी ने बताया कि नियर टर्म कंपनी का जो मेजोरिटी रेवेन्यू है, ओके, 60% का जो रेवेन्यू है कंपनी का वो एक्सपोर्ट से आता है, right. And US and European country में अभी अभी तक कोई स्टेबिलिटी नहीं आई उनकी इकोनॉमी में, तो इस वजह से कंपनी जो है वो थोड़ा कंजर्वेटिव होकर चल रहा है। एंड नियर टर्म इन्होंने 15-18% का ग्रोथ गाइडेंस दिया है 2024 में। इसको अगर मीट करता है बहुत अच्छी बात है, अगर इसको यहाँ पे आप कह सकते हो आउट परफॉर्म करता है तो और भी अच्छी बात है। एंड 2025 के लिए भी ग्रोथ गाइडेंस बहुत ही बढ़िया है 20-25%, ओके।
अभी दोस्तों ये तो हमने देख लिया ग्रोथ गाइडेंस क्या है। अभी जैसे हम कैपेक्स के ऊपर बात करते हैं कि कितना खर्चा करेगा, कैपिटल एक्सपेंडिचर कितना होगा, तो चलिए वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ एंड वो आपको सात नंबर पेज पे मिल जाएगा। तो थोड़ा अगर नीचे आ जाए तो देखिए क्वेश्चन देखिए, पूजा जी ने ये क्वेश्चन पूछा है that capex plan and pipeline in coming years. तो कंपनी ने बताया कि वो ज़्यादा खर्चा इस टाइम में नहीं करने वाले अपने बिजनेस में, छोटा मोटा सोलर कैपेक्स के रिलेटेड जो खर्चा है हार्डली तीन पाँच करोड़ का वो होने वाला है। एंड जो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर होगा यानी कि 2024, तो वहाँ पे 40 से लेके 50 करोड़ का कंपनी खर्चा करने वाला है, जहाँ पे यहाँ पे मशीन वगैरह मेंटेनेंस कैपेक्स सब कुछ इंक्लूडेड है। ओके, तो ये छोटा मोटा कैपेक्स हमको देखने को मिलता है, बहुत ज़्यादा प्लान्स कैपेक्स का एज ऑफ नाउ नहीं है। एंड कंपनी ने बताया कि इसके थ्रू ही वो अपना जो गाइडेंस है उसको अचीव कर लेंगे कि 2025 में 20-25% का ग्रोथ आएगा। आई होप दोस्तों बिजनेस के बारे में आपको काफ़ी कुछ अंडरस्टैंडिंग मिला होगा एंड कंपनी एंड कंपनी के ग्रोथ गाइडेंस के बारे में भी आपको बहुत कुछ अंडरस्टैंडिंग जो है वो मिला होगा। वीडियो अभी तक अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर कर देना। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं अभी कंपनी के टेक्निकल्स के ऊपर। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, यहाँ पे वॉल्यूम चार्ट ओपन किया एंड वॉल्यूम चार्ट में आपको एक बहुत बड़ा वॉल्यूम बाइंग देखने को मिलेगा। एंड ये जो बाइंग है ये इंस्टीट्यूशन का बाइंग है, बड़े प्लेयर का बाइंग है। क्यों? क्योंकि जब पब्लिक खरीदते बेचते वॉल्यूम बहुत ही कम आपको देखने को मिलेंगे, छोटा छोटा वॉल्यूम बार आपको देखने को मिलेंगे। पर जब बड़े प्लेयर आते हैं वो एक बारी में बड़ा पैसा डालते एंड ऐसा वाला वॉल्यूम तब क्रिएट होता है। तो ये जो वॉल्यूम बाइंग हुआ था ये हुआ था 2022 में सितंबर के अराउंड कुछ बाइंग हुआ था। ये कौन से लेवल पे हुआ था दोस्तों, चलिए इसको थोड़ा जूम करके देख लेते हैं, राइट। तो ये थोड़ा बेटर रहेगा। तो इस दिन बाइंग हुआ था एंड तब लेवल जो था तो आप कह सकते हो कि इधर पे 1700 के आसपास हमको ये बाइंग देखने को मिला था, 1700। एंड 1700 का जो स्टॉक है अभी बहुत ज़्यादा हाथ से निकला नहीं है एंड 1831 पे एंड 1830 के आसपास जो स्टॉक है ये इस टाइम पे ट्रेड हो रहा है एंड ऊपर से 15-16% का डिस्काउंट भी अभी चल रहा है। अगर दोस्तों हम बात करें इसके मनी फ्लो इंडेक्स के ऊपर, तो करेंटली जो मनी फ्लो इंडेक्स है वो आपको 62 के लेवल पे देखने को मिलेगा। एंड उसके बाद अगर हम आरएसआई की बात करें तो आरएसआई इस टाइम में आपको 54, 55 के अराउंड कुछ देखने को मिलेगा। ओके, एंड आरएसआई भी आप कह सकते हो न्यूट्रल जोन पे, ज़्यादा ऊपर अभी तक गया नहीं है। एंड अगर हम मूविंग एवरेजेस की बात करें तो यहाँ पर देखिए आपको जो स्टॉक है ये करेंटली अपना 100 डे मूविंग एवरेज के नीचे मिलेगा। लास्ट डे का जो क्लोजिंग हुआ है वो 200 day, 20 day and 50 day moving average के ऊपर हुआ है। तो देखिए 200 डे मूविंग एवरेज के आसपास अच्छा मौका था एंड कुछ टाइम पहले हमने 1800 या 1700 के आसपास रोलेक्स रिंग्स को कवर किया था, इंटरेस्टिंग कंपनी था। एंड अभी भी अगर देखेंगे तो 200 डे मूविंग एवरेज से ज़्यादा दूर नहीं है। 200 डे का जो मूविंग एवरेज है वो 1756 के लेवल पे एंड जो स्टॉक है वहाँ से अस्सी रुपये ऑलमोस्ट ऊपर है। ओके, तो दोस्तों अभी आप इस कंपनी को ज़रूर ट्रैक कीजिए। बहुत सारे लोग पूछेंगे करंट लेवल पे खरीदे या वेट करें। अभी देखिए जैसे कि मैंने हमको गाइडेंस दिखाई कि एटलीस्ट दो ढाई साल का तो टाइम आपको देना पड़ेगा गाइडेंस के हिसाब से। तो आई थिंक दो ढाई साल में अगर अच्छा पैसा बनाना है तो करंट लेवल पे ख़राब नहीं है, बट चाहो तो आप अठारह सौ का जो लेवल है उसके लिए भी वेट कर सकते हो। क्योंकि देखिए पहली बात छोटा कंपनी है एंड सेकेंड चीज़ क्या है कि मार्केट में वॉलेटिलिटी बहुत है। अदानी ग्रुप के रिलेटेड बहुत सारे न्यूज़ निकल के आ रहे हैं जिससे मार्केट और भी वॉलेटाइल रहेगा कुछ टाइम के लिए।
तो इस वजह से जो 200 डे का मूविंग एवरेज है ये मुझे थोड़ा बेटर ही लग रहा है, बट आएगा नहीं आएगा वो किसी को पता नहीं। तो अगर किसी को पोजीशन बनाना है तो आप मार्केट का सिचुएशन देख के थोड़ा वेट कर सकते हो या पैसा लगा सकते हो। तो क्योंकि मार्केट का सिचुएशन क्या होगा वो कोई बता नहीं सकता शॉर्ट टर्म में, but I think short term में अच्छे मौके मिलने वाले हैं। तो आप कंपनीज का एटलीस्ट वॉच लिस्ट में जरूर लगा के रखिए, शॉर्ट लिस्ट करके रखिए। आई होप दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर देना। एंड आई थिंक आपको यूट्यूब में ऐसे शॉर्ट क्रिस्प टाइप जो यहाँ पे बिजनेस एनालिसिस है वो नहीं मिलेगा, तो ऐसे वीडियोस और भी चाहिए तो सब्सक्राइब एटलीस्ट ज़रूर कर लेना। एंड uh, नीचे Upstox का लिंक मिल जाएगा जहाँ पे और भी इन्फॉर्मेशन और भी अपडेट्स आपको डेली बेसिस पे मिलते रहेंगे। एंड uh, यहाँ पे उसके थ्रू Upstox का जो लिंक है उसके थ्रू अकाउंट ओपन करके आप ज्वाइन कर सकते हो लाइफ टाइम के लिए, जहाँ पे कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा आपको। मेरे खुद के जो short term and long term trade है वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊँगा फॉर लाइफ टाइम। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.